मेरे प्यारे बचो डायरेक्सिन चेक्टर के क्वेस्चन को बिना डायग्राम कैसे सोल करें ध्यान दीजिएगा अब इसे एक पूरव दिसा की और चलता है और अपनी यात्रा शुरू करता है और 8 किलोमेटर चलता है पूरव दिसा की और यानी इस्ट में सबसे पहले वो कितना गया 8 फिर उसके बाद का है फिर वे दाइं मुडता है और 9 किलोमेटर चलता है इस्ट के राइट में यानी पूरव दिसा की दाइं और क्या होता है साउथ वहाँ पर कितना गया 9 km और अंत में बाई मुडता है और 4 km चलता है अब यानी साउट से दुबारा लेफ्ट लिया है दक्षिन के बाई यानी इस्ट में कितने चलता है 4 अब यहाँ पर पुछा गया वह अपने प्रारंबिक स्थान से कितनी दूर है तो वहकुल मिलाकर पूरों दिसा में 12 km चला है और दक्षिन दिसा में 9 km चला है जब दो वैल्यू बसती है तो दोनों वैल्यू उसका स्केर कीज़ेगा और उसका अंडर रूट लिज़ेगा और यहाँ से हमें मिलेगा अंडर रूट 225 जिससे हमार अंसर मिलेगा 15 km यहीं वीडियो चे लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें